नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास nokia 2.4 है, 2.3 है या कोई और मॉडल है तो यहाँ पे आप कॉल फॉरवर्ड कैसे कर सकते हैं किसी दूसरे नंबर पे। तो कॉल फॉरवर्ड करने के लिए आप चले जाएंगे डायलर पे। डायल पैड खोलने के बाद यहाँ पे आपको थ्री लाइन पे चले जाना है और यहाँ पे सेटिंग पे चले जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको कॉलिंग अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। कॉलिंग अकाउंट पे यहाँ पे इस टाइप से ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे कॉल फॉरवर्ड करना है तो यहाँ पे सिम सेलेक्ट कर लेंगे, तो उस पर आपको क्लिक कर लेना है, सिम वन सिम टू जो मर्जी। यहाँ पे आपको दो तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको call forwarding का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है और वेट कर लेंगे। तो आपको इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे कभी कभार अनरीचेबल पे आपका एक कंपनी का नंबर होता है, तो जब आपका फ़ोन अनरीचेबल जाता है तो कंपनी से आपको मैसेज रिसीव होता है। तो यहाँ पे आप अपना नंबर डाल सकते हैं ताकि आपके फ़ोन पे डायरेक्ट कॉल लग जाए अगर आपका अनरीचेबल है तो। तो कंपनी का नंबर अगर शो कर रहा है तो यहाँ कट करके अपना नंबर डाल देंगे। और यहाँ पे आपका ऑलवेज फॉरवर्ड होता है, यानी कि हमेशा आपका नंबर पे जो कॉल है वो दूसरे नंबर पे फॉरवर्ड हो जाए। और व्हेन बिजी का मतलब होता है कि जब आपका फ़ोन बिजी जाता है उस कंडीशन में किसी और का कॉल आता है तो वो फॉरवर्ड हो जाए बिजी होने पे। और अनआंसर्ड का मतलब होता है कि जब आप अपना फ़ोन नहीं उठाते हैं तो उस कंडीशन में किसी और जब दूसरी कॉल आती है तो वो दूसरे नंबर पे फॉरवर्ड हो जाए। अनरीचेबल का तो मैंने बता ही दिया है। तो यहाँ पे मैं अनरीचेबल वाला ऑप्शन जो है क्लिक कर लूँगी और यहाँ पे कोई भी नंबर आप यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। और इसके बाद टर्न ऑन पे क्लिक कर देंगे और वेट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं जब आपका फ़ोन अनरीचेबल जाता है तो उस दौरान आपकी जो कॉल आती है वो इस नंबर पे जाएगी। तो call forwarding एक्टिवेट हो चुका है। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा और कॉल रिमूव करने की भी वीडियो आप देख लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।